हेलो गाइस, ऐसे ही हँसते रहिए और मुस्कुराते रहिए। तो आज मैं जा रही हूँ बनाने पालक पनीर आलू कोफ्ता। तो उसके लिए हमें क्या क्या सामान लेनी चाहिए? तो सबसे पहले हमें मसाला तैयार करना है। मसाले में मैंने लिया है लहसुन, प्याज और दो लाल मिर्च और काली मिर्च, लौंग दो और बड़ी इलायची, अदरक और जीरा। इतना हमें पेस्ट इसका बना लेना है मिक्सी में पीस कर। तो चलो इसको फिर मिक्सी में मैं पीसती हूँ। और यहाँ पे मैंने कर दी है सारी तैयारी कोफ्ता बनाने की। तो यहाँ पे मैंने पालक को उबाल लिया था और उसके बाद में मैंने सिलबट्टे में उसको पीस लिया है। तो इसके बाद में हमें सबसे पहले करना है कढ़ाई चढ़ाना है और उसमें डालना है सरसों का तेल। तो सरसों के तेल में सब्जियाँ तो अच्छी बनती ही हैं। तो मैं सरसों का तेल यूज़ कर रही हूँ और लोहे की कढ़ाई में तो सब्ज़ी बहुत अच्छी बनती है तो सभी लोग जानते हैं। तो ये कोफ्ता लोहे की कढ़ाई में बहुत ही टेस्टी बनने वाला है। तो आप लोग मेरा पूरा वीडियो देखते रहिए, आपको ज़रूर पसंद आएगा। और एक बार बनाना ज़रूर अपने घर में ट्राई ज़रूर करना। तो मैंने सरसों के तेल में थोड़ी सी हींग डाला है और हींग डालने के बाद पालक को उसी में डाल दिया। जो मैंने पालक को पीस के रख लिया था तो हमें पालक को भूनना है तो मैं उसको भून लूँगी। तो मेरी पालक देखिए कुछ इस तरह से भुन गई है। फिर मैंने जो मसाला मैंने उसको पीस के रखा था, उसमें मैंने हल्दी पाउडर और धनिया पाउडर डाल दिया है। तो ये मेरा मसाला का पेस्ट तैयार हो गया और जैसे ही मेरी पालक भुन जाएगी तो मैं इसको प्लेट में निकाल लूँगी। तो मैं कुछ इस प्रकार से बनाती हूँ और सच में ये कोफ्ता बहुत ही टेस्टी बनने वाला है और आप भी ज़रूर बनाइएगा, बहुत टेस्टी लगता है। तो यहाँ पे मैंने सारी पालक को निकाल लिया है। उसके बाद में मैं फिर इसमें सरसों का तेल डालूँगी। अब हमें मसाला भूनना है। सो मैंने प्याज और लहसुन वगैरह जो पेस्ट बना के रखा है उसको भूनना है हमें। मैंने एक तेज़ पत्ता लिया है, उसमें ऐड किया और उसके बाद में मैंने मसाला डाल दिया है। तो मसाले को हमें अच्छे से पका लेना है जब तक जब तक वो तेल ना छोड़ दे। तो यहाँ पे मसाला भी पक गया है और उसके बाद में मैंने थोड़ी सी यहाँ पे कश्मीरी लाल पाउडर डाला है, मिर्च का, कश्मीरी मिर्च लाल पाउडर। तो उससे कलर तो अच्छा आता है, पर ये वाला इसमें कलर नहीं समझ में आएगा, पर अच्छा लगेगा। उसका जो टेस्ट होता है वो भी अच्छा आता है और कलर भी अच्छा आएगा।
और उसके बाद में मैंने यहाँ पे आलू ऐड किया और फिर मैंने वो जो पालक मैंने भूना था वो भी इसी में डाल दिया। अब हमें इसको मिला लेना है अच्छे से। और ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हमें इसमें पानी ऐड कर देना है। पानी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, पतला गाढ़ा जैसा भी हो आप डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक गिलास पानी डाला है। अभी मैं और डाल दूँगी थोड़ा सा, हमें कम लग रहा है। और मैंने पानी डाला, कुछ इतना पतला हमें रखना है। अभी तो ये पकेगा तो और गाढ़ा हो जाएगा। फिर मैंने इसमें वो पनीर जो मैंने रखी थी कट करके, मैंने पनीर को फ्राई नहीं किया है, पनीर को ऐसे ही मैंने डाल दिया है। तो कुछ इस तरह से मैंने बनाया और इसमें मैंने गरम मसाला डाला है, फिर मैंने नमक डाल दिया अपने स्वाद के हिसाब से आप डाल सकते हो। और ये मेरी सब्ज़ी अभी पाँच मिनट में पक जाएगी। तो मेरी सब्ज़ी पक गई है, ये देखिए कुछ इस तरह से हुई सब्ज़ी। और सच में इतना अच्छा टेस्ट है, बहुत टेस्टी recipe मैंने बनाई है। उम्मीद करती हूँ कि आपको ज़रूर पसंद आया होगा। तो कुछ इस प्रकार से है, आप देख लीजिएगा। आप भी बनाइए अपने घर में, एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको ज़रूर अच्छी लगेगी ये recipe. तो फटाफट बन भी जाती है और बहुत ही टेस्टी भी बनती है। तो कमेंट करके ज़रूर बताना। अभी मेरे अभी मेरे वीडियो में आप लोग बने रहना प्लीज़, क्योंकि मैं अपने वीडियो में कुछ दिखाने वाली हूँ कि मेरी मम्मी ने मुझे क्या दिया है, आ, मैं कैसी साड़ी दी है मेरी मम्मी ने, आप लोग ज़रूर देखना। तो ये मेरी थाली सज चुकी है और ये रहा लौकी का रायता और पालक का कोफ्ता और रोटी और चावल। आप लोग भी आ जाइए खाने के लिए। और एक बात तो मैं बताना भूल ही गई कि पालक के कोफ्ते में मैंने आलू को पहले ही उबाल के ही रख लिया था, वही मैंने डाला है। तो अब मैं आ गई हूँ सुबह के सारे काम करने और मैं थोड़ा बहुत काम कर लूँ, काम अपना ख़त्म कर लूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि मेरी मम्मी ने मुझे कैसी दी है साड़ी। और यहाँ पे सारे बिस्तर मैं तहा रही हूँ। बिस्तर क्या, वो रज़ाइयाँ हैं, कंबल हैं, ठंडियों में तो बहुत सारे हो ही जाते हैं, तो उनको अच्छे से फोल्ड करके रखना तो अच्छा लगता है हमें, ऐसे बिखरा हुआ नहीं अच्छा लगता है, तो वही मैं रख रही हूँ।
और सुबह सुबह तो काफ़ी काम हो जाते हैं, ये तो सभी लोग जानते हैं। और ठंडियों में तो सच में एक तो छोटे दिन होते हैं और काम भी बहुत ज़्यादा हो जाता है तो चलता रहता है। तो यहाँ पे मैं रज़ाई कुछ इस तरीके से फोल्ड करती हूँ। और हम कंबल भी है मेरे पास, पर कंबल मैं नहीं ओढ़ती हूँ क्योंकि सर्दियों में रज़ाइयाँ हमें ज़्यादा अच्छी लगती हैं और रज़ाइयों के जो कवर होते हैं वो वाइट कवर ही हमें अच्छे लगते हैं। और फिर मैंने अपनी बेड शीट को अच्छे से झिटक के फिर से मैंने बिछाया। और ये वाली बेडशीट जो है, ये मेरी गर्म बेडशीट है और ये वेलवेट वाले कपड़े में है, जैसे कि वो कंबल जो नहीं आते हैं वो वाले जो वेलवेट के होते हैं उसी कपड़े में है। तो काफ़ी अच्छी बेडशीट है, इसमें रोएँ वगैरह इस बेडशीट में बिल्कुल भी नहीं निकलते हैं, बिल्कुल भी ये बेडशीट ख़राब नहीं हुई है। और ये बेड ये बेडशीट हमें तीन सौ की मिली थी, मैं लेके आई थी। बहुत ही अच्छी बेडशीट है सच में, जितना मैं इसको धुलती हूँ उतना ही ये खिलती है। तो कुछ इस प्रकार से है। और भी एक बेडशीट है, वो भी बहुत ही खूबसूरत है। तो ठंडियों में तो गर्म बेडशीट बिछाना ही चाहिए, अच्छा लगता है। और काटन की तो मैंने सारी बेडशीट रख दी है, अब गर्मियों में ही निकलेंगी। तो ये मैंने सारे बिस्तर को फोल्ड कर दिया, रजाइयों को, और फोल्ड करके साइड में मैंने लगा दिया। और देखिए कितनी जगह निकल आई ना, अच्छे से फोल्ड हो गए। और मेरा बेटा है, ये सब नहा चुके हैं, बस इनको क्रीम क्रीम लगाना है, पाउडर तो लगाना नहीं क्योंकि गर्मी तो है नहीं, क्रीम और तेल लगा देना है इनके। तो वही मैंने कहा आ जाओ, तुम लोगों को भी मैं तैयार कर दूँ, और काम तो होते रहते हैं। फिर मैंने अपनी ड्रेसिंग साफ़ कर शीशा वगैरह, तो ये तो रोज़ का काम है हमारा, तो ये तो चलता रहता है। और काफ़ी दिनों के बाद मैंने ब्लॉग बनाया है, छोटा सा ही है, और मैंने सोचा क्यों ना आज बनाएँ, क्योंकि ठंडियों में बिल्कुल भी मन नहीं करता है। एक तो कैमरा पकड़ो, उसको सेट करो, फिर वीडियो बनाओ, फिर उसको एडिट करो, फिर अपलोड करो, बहुत काम हो जाते हैं सच में, बहुत। और मैं देखो कैसी बनी हूँ, सुबह जैसी बनी हूँ मैं वैसी ही हूँ ना, मैंने चोटी की है, कुछ भी नहीं, मतलब बस मैं नहाई हूँ और मैंने चोटी वगैरह कुछ भी नहीं किया है। तो प्लीज़ आप लोग माइंड मत करना, मैं सुबह ऐसे ही रहती हूँ, तो जैसी भी हूँ मैं आपके सामने आ जाती हूँ। और मैंने अपने बड़े बेटे को क्रीम वगैरह सब लगा दिया है और उसने अपने बाल <laughs> मुड़वा दिए हैं।
तो ये छोटा वाला जो है मेरा, ये भी अपना तैयार हो गया है। इसको भी मैं फिट कर दूँ, तैयार कर दूँ। तो रोज़ तो कभी-कभी नहीं नहाते हैं, पर मैं कपड़ा रोज़ डेली ही सबके बदल देती हूँ। और ठंडक है तो बच्चों को मैं ज़्यादा रोज़ डेली नहीं नहलाती हूँ, हर दूसरे तीसरे दिन ही नहलाती हूँ। तो ये छोटे मोटे काम तो चलते रहते हैं, इसी काम की वजह से <laughs> थोड़ा सा लेट हो जाता है। तो ये हुआ मेरा काम। अब मैं बाहर वाले रूम में आ गई हूँ, लिविंग रूम में। इसको थोड़ा सा हमें सेट करना है और मैंने अपने लिविंग रूम को थोड़ा सा चेंज कर दिया है। आपने देखा होगा पहले ये मेरा जो ये वाला तखत था तो उधर था, कुर्सियाँ इधर थीं, तो कुछ मैंने चेंज किया है। कैसा लगा बताइएगा ज़रूर आप लोग। और यहाँ पर भी मैंने गरम वाला बेडशीट बिछाई है, सिंगल बेडशीट। और ये वाली जो बेडशीट है इसमें रोएँ निकल आते हैं इस वाली बेडशीट में, तो इसमें ज़्यादा कोई कुछ बैठता नहीं। यहाँ पे ये वाला रूम जो है ना थोड़ा सा ठंडा करता है, तो इसमें कम ही लोग बैठते हैं, हम लोग अंदर ही वाले रूम में बैठते हैं। तो कुछ इस तरह से मैंने सजा रखा है अपना लिविंग रूम। तो काम कभी भी नहीं ख़त्म होते हैं। अभी तो ये हल्का फुल्का काम रोज़ का मैंने दिखाया है, अभी तो किचन पड़ा हुआ है, किचन को ही साफ़ करना है। तो झाड़ू पोछा सब कुछ हो गया। उसके बाद में कुछ इस तरह से है मेरा घर सेटिंग करने के बाद सुबह का। तो ये देखिए सब पूरा सेट हो गया और अच्छा लगता है जब पूरा घर अच्छे से सेट हो तो देखने में जो सुकून मिलता है ना, सच में पूछो नहीं, बड़ा अच्छा लगता है। घर बहुत खूबसूरत लगता है जब अच्छे से सेट हो। और बिखरा हुआ देख के तो और भी उलझन होती है हमें, तो बहुत होती है। तो चलिए, तो हेलो गाइस, हम आ गए, सारा काम हो गया हमारा। और जैसे कि सुबह जानते ही हैं आप मॉर्निंग में कितना काम रहता है और सर्दियों का मौसम चल रहा है तो थोड़ा सा काम भी ज़्यादा रहता है और थोड़ा सा लेट उठा जाता है ना, तो लेट ही काम हो जाता है। तो सर्दियों के मौसम में सबसे बड़ी बात तो ये होती है बिस्तर को ज़्यादा, बिस्तर भी बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, रजाइयाँ हो जाती हैं, कंबल हो जाते हैं, उनको अच्छे से तही बना के रखना रहता है फोल्ड करके। और ऐसे तो अच्छा नहीं लगता है कि फैला रखा रहे। तो आप लोगों ने देखा है मैंने अपने घर को पूरा व्यवस्थित कर दिया है। अब जाके मुझको छुट्टी मिली है काम से, तो अब थोड़ी देर तो मैं आपसे अभी बात करूँगी, फिर मैं थोड़ी देर के लिए धूप में बैठूँगी क्योंकि अच्छा लगता है हमें धूप में बैठना। और कुछ बहुत काम करती रहती हूँ धूप में बैठ के, जो भी करना रहता है हमें। तो मैंने सोचा, पहले तो मैंने आपसे बोला था ना कि मेरी मम्मी ने मुझे क्या दिया सिस्टर की शादी में जब गए थे, तो वही मैं आपको पहले दिखा दूँ मेरी मम्मी ने क्या दिया मुझे। क्या दिया जैसे मैंने बताया भी है, साड़ी है, और कैसी साड़ी है वो मैं आपको दिखाती हूँ अभी। तो सबसे पहले मैं दिखा दूँ, मेरी मम्मी ने मुझे कंगन भी दिए तो ये देखिए कुछ इस तरीके से कंगन है। तो ये कंगन कितने अच्छे लग रहे हैं ना। ये देखिए, ये चूड़ियों वाला है तो काफ़ी सुंदर लगे। और वैसे भी मायके कोई जाए और कुछ लेके ना आए, ऐसा तो हो ही नहीं सकता है। और सबकी मम्मियाँ कुछ ना कुछ तो देती रहती हैं हमेशा अपनी बेटियों को। तो वैसे भी मम्मी के पास कोई भी चीज़ है, अगर कह दो मम्मी ये चीज़ अच्छी लग रही है तो माँ तुरंत दे देती है ना, कितनी अच्छी होती है माँ। तो मेरी मम्मी के पास कोई भी साड़ी हो, कुछ भी हो, मेरी मम्मी के पास मैं कह दूँ, हम सभी बहनें, पाँच बहनें, कुछ भी कोई भी कह दे कि मम्मी ये चीज़ अच्छी लग रही, माँ मेरी मम्मी तुरंत देती हैं वो चीज़। कभी ये नहीं कहेंगी नहीं मुझको अच्छी लगती है मैं रखूँगी, ऐसा कुछ नहीं है। आ, मेरी मम्मी मेरी मम्मी नहीं, ज़्यादातर तो सबकी मम्मी ऐसा करती होंगी। तो मेरी मम्मी बहुत अच्छी हैं। और ये कंगन ग्रीन कलर के हैं, ये भी काफ़ी अच्छे लग रहे हैं इसको, तो मैं लेके आई थी। और साड़ी मैं दिखा दूँ आपको। वैसे ऐसा कुछ नहीं है कि बेटियों की शादी में साड़ी वगैरह मिले, लेकिन मम्मी ने दिया है हम लोगों को, हम ही लोगों को। तो क्योंकि जैसे कि लड़के की शादी होती है तो उसमें रहता है ना खूब सारा नेक मिलना रहता है, और लड़कियों की शादी में सिर्फ खर्चा ही रहता है। <laughs> तो मुझको अच्छी मम्मी ने सबके लिए पहले से ही अपनी बेटियों के लिए सबके लिए ख़रीद ली थी साड़ी। तो और हमने उसमें फाल पीको सब करा लिया, मतलब कोई भी नई न्यू साड़ी होती है उसको तुरंत रेडी करना हमें बहुत अच्छा लगता है। और ब्लाउज़ तो मैं सिल लेती हूँ, ब्लाउज अभी नहीं सिला है, सिल लूँगी। तो होता है ना कितनी जल्दी से उसको तैयार करें और कितनी जल्दी से पहने। तो ये देखिए कुछ ये वाली साड़ी कुछ ऐसी है ये साड़ी, और इसका ये है बॉर्डर। और ये हमें लाइट कलर की साड़ियाँ बहुत अच्छी लगती हैं, तो ये लाइट कलर है। और इसमें ये देखिए आप, तो कितनी प्यारी साड़ी है ना, अच्छी हमें तो बहुत अच्छी लगी। और पता नहीं पहनने पे कैसी लगेगी, पर ये साड़ी बहुत सुंदर है, मेरी मम्मी ने दिया है। और मैंने इस पे फाल भी लगा लिया, वहाँ पे काफ़ी दिन रुके थे ना आपकी बार मायके में, तो फाल भी लगवा लिया। आ, लगवा नहीं लिया, मैं यहीं लगाई हूँ और पीको मैंने करवाया है। तो इसका जो ब्लाउज है ना ये है, तो ये ब्लाउज हमें इसका सिलना है, तो मैं ही सिलूँगी, तब मैं आपको वीडियो में ज़रूर दिखाऊंगी मैंने कैसे बनाया है इसका ब्लाउज़। तो अच्छी लगी ना, सिंपल का सिंपल साड़ी है और बहुत ही प्यारा कलर है। कैसा लगा बताइएगा ज़रूर। और एक साड़ी और है, ये साड़ी मेरी मम्मी की थी, मुझे बहुत अच्छी लगी, अभी न्यू थी, मतलब पूरी नई थी, मम्मी ने अपने लिए मंगवाया था। तो हमें ये साड़ी सबसे ज़्यादा अच्छी लगी, तो मैंने मम्मी से ले लिया, मम्मी ने हमें दे दिया।
तो कुछ इस तरह से है और ये इसका बॉर्डर जो है ना, ये बहुत प्यारा है और इतनी सॉफ्ट साड़ी है, सच में ये हमें बहुत अच्छी लगी। तो मैंने इसको ले लिया और इसमें भी मैंने फॉल वगैरह लगा लिया। इसको तो एक बार मैंने पहना है, लेकिन अभी इसका जो ब्लाउज है ना, ये अभी सिला नहीं है, मैं सिलूँगी इसका ब्लाउज। तो कुछ ऐसा है। और बहुत कुछ मेरी मम्मी ने दिया है, जैसे कि आते हैं तो कलेवा वगैरह भी दिया जाता है और बर्तन वगैरह भी सब कुछ दिया है मेरी मम्मी ने। मैंने लेकिन आपको सिर्फ साड़ियाँ ही दिखाई हैं और और कुछ जो दिया है वो अगले वीडियो में मैं दिखाऊंगी। तो आप लोग बताइएगा कैसी लगी मेरी साड़ियाँ। और तो आज ब्लॉग बस यहीं तक, और नया साल आने वाला है, आप लोग सभी लोग जानते हैं, बस दो तीन दिन बचे हुए हैं। तो आप सब लोगों को नए साल की पहले से ही बहुत बहुत शुभकामनाएं। और तो कैसा लगा मेरा पूरा ब्लॉग आप लोग ज़रूर बताइएगा। और ये वाली साड़ी जब मैं पहनूंगी ना तो मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगी कि कैसी लगती है मेरे ऊपर। और इसका मैं पूरा ब्लाउज़ अब रेडी कर लूँगी ना, तभी मैं दिखाऊंगी पहन के। तो और आपने मेरी सब्जी देखी होगी <laughs> palakpaneer आलू कोफ्ता। तो पालक का कोफ्ता है ये, मैंने कुछ इस स्टाइल में बनाया है, आपको ज़रूर अच्छा लगा होगा तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कैसा लगा मेरा पूरा वीडियो, आपको कैसा लगा आप लोग ज़रूर कमेंट करना। तो मैं अपने वीडियो को यहीं पे समाप्त करती हूँ, आपसे मिलती हूँ अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते, बाय बाय।